सब्सक्राइब कीजिए Techno Rohit यूट्यूब चैनल को और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा Samsung Galaxy M41 smartphone के बारे में। तो दो दिन पहले ये रिपोर्ट निकल के सामने आया कि जी नहीं, Samsung Galaxy M41 smartphone Samsung launch करेगा और इसमें सैमसंग आप लोगों को सबसे ज़्यादा एम ए एच बैटरी देने वाला है। तो ये रिपोर्ट निकल के सामने आया था जब Samsung Galaxy M41 को थ्री सी सर्टिफिकेशन साइट में देखा गया था, तो वहाँ से ये पता चला था कि जो सैमसंग का M41 smartphone आएगा यहाँ पर आप लोगों को 6800 मिली एम्पेयर की बैटरी देखने को मिलने वाला है। तो चलिए हम लोग सोचे कि चलो भाई अच्छा है, सैमसंग इतना एम एच का बैटरी यहाँ पर देने वाला है। लेकिन अब आप लोगों के लिए और एक गुड न्यूज़ है कि सैमसंग अब एक नया एक्सिनोस का चिपसेट आप लोगों को Samsung Galaxy M41 smartphone में देने वाला है। तो बहुत दिनों से लोगों के मन में शिकायत था कि सैमसंग एक ही चिपसेट को अपने बहुत सारे स्मार्टफोन में यूज़ कर रहा है, जो कि था एक्सिनोस का नाइन सिक्स डबल वन। आप लोगों को एक्सिनोस का नाइन सिक्स डबल वन सैमसंग के बहुत सारे एम सीरीज के स्मार्टफोन और सैमसंग के ए सीरीज के स्मार्टफोन में देखने को मिल रहा था। लेकिन अब जो सैमसंग M41 को लॉन्च करेगा, इसमें आप लोगों को सैमसंग का एक नया मिड रेंज पावरफुल चिपसेट है जो कि एक्सिनोस का नाइन सिक्स थ्री जीरो, ये SoC आप लोगों को M41 में देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर सैमसंग के तीन स्मार्टफोन्स के लीक निकल के सामने आ रहा था और मैं आप लोगों को चैनल में अपडेट देता, देता रहता हूँ। पहला स्मार्टफोन है सैमसंग का एम थर्टी वन एस, दूसरा स्मार्टफोन है सैमसंग का M41 और तीसरा स्मार्टफोन है सैमसंग गैलेक्सी M51। तो सैमसंग गैलेक्सी M51 का जो गीक बेंच में स्कोर निकल के सामने आया था, तो वहाँ से भी ये पता चला था कि जो M51 smartphone आएगा उसमें आप लोगों को क्वालकॉम का चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि है क्वालकॉम का 730। और अब जो रिपोर्ट निकल के सामने आया है सैमसंग के M41 के बारे में, तो यहाँ पर पता चल रहा है कि आप लोगों को एक्सिनोस का 9630 का SoC देखने को मिलने वाला है। यानी कि सैमसंग के अपकमिंग एम सीरीज के स्मार्टफोन में आप लोगों को काफ़ी अच्छा हार्डवेयर स्पेसिफिकेशन देखने को मिलने वाला है। तो जो लोग गेमर्स हैं और जिनको सैमसंग का एक मिड रेंज स्मार्टफोन में अच्छा खासा गेमिंग वाला स्मार्टफोन देख रहे थे, मेरे ख्याल से उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा ये स्मार्टफोन से यहाँ पर हो सकते हैं, क्योंकि जो चिपसेट है वो काफ़ी पावरफुल है और हेवी गेम्स को भी आराम से यहाँ पर हैंडल कर लेता है। हालांकि बाकी स्पेसिफिकेशन की बात करें तो सैमसंग गैलेक्सी M41 में आप लोगों को मिलने वाला है 6.4 इंचेस का 1080p super AMOLED display. हालांकि यहाँ पर आप लोगों को पंच होल डिस्प्ले नहीं मिलेगा, आप लोगों को इस स्मार्टफोन में इन्फिनिटी यू शेप में वाटर ड्रॉप डिस्प्ले ही देखने को मिलने वाला है। तो ये भी ऑलमोस्ट कंफर्म हो चुका है। बैक साइड में आप लोगों को क्वाड कैमरा का सेटअप मिलेगा, जो प्राइमरी कैमरा है वो 64 मेगापिक्सल का यहाँ पर होने वाला है। और बात करते हैं सेल्फी कैमरा की, तो आप लोगों को 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा इस स्मार्टफोन में मिलने वाला है।
छः हज़ार आठ सौ मिली एम्पियर की बैटरी मिलेगा। लेकिन एक जो कमी मुझे लग रहा है कि शायद सैमसंग आप लोगों को पंद्रह वाट का ही चार्जर इस स्मार्टफोन में देने वाला है, तो ये आने वाले दिनों में हम लोग डिस्कस करेंगे। एंड्रॉयड का टेन मिलेगा और सैमसंग का वन you आई टू यहाँ पर मिलने वाला है। हालांकि जिस तरह से मैंने आप लोगों को बताया कि सैमसंग हमेशा अपने ए सीरीज को ऊपर ही रखता है, तो यहाँ भी आप लोगों को बैक साइड में फिजिकल फिंगरप्रिंट का सेंसर मिलेगा, आप लोगों को इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सेंसर नहीं मिलेगा। लेकिन ये तो रिपोर्ट था कि शायद एम फिफ्टी वन में मिल सकता है। तो आप लोग क्या सोचते हैं Samsung Galaxy M41 के बारे में? आप लोग ये बात मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन तक ये वीडियो पहुंच जाए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.